डेढ़ किलो खाना। जी आपने ठीक सुना, डेढ़ किलो खाना एक इंसान एक दिन में खाता है, जिसका मतलब ये है कि हम एक साल में कम से कम साढ़े पांच सौ किलो खाना खाते हैं, जो कि अप्रोक्सीमेटली तीन अदनान सामी के वेट के जितना है। ये नहीं ये वाले अदनान सामी, जब उन्होंने वेट लूज नहीं किया था। अब ऑब्वियसली ये सारा खाना हमारी बॉडी के अंदर से होके गुजरता है, तो मेन सवाल ये है कि ये पच भी रहा है कि नहीं। तो ये जानने के लिए हमारे पास दो मेथड्स हैं। पहला तो ये है कि स्टूल देख के बताओ और दूसरा मेथड है कि stool test करवाओ। तो सबसे पहले सबसे आसान वाला मेथड देखते हैं, यानी अपना स्टूल देख के बताओ। इसके लिए हमारे पास ब्रिस्टल स्टूल चार्ट आता है, जिसमें टोटल सात टाइप के स्टूल्स हैं। टाइप वन स्टूल कुछ इस तरीके का दिखता है, जैसे किसी बकरी ने स्टूल पास किया हो, और इस तरीके के स्टूल को पास करने के लिए मुश्किल भी होती है। इस तरीके का स्टूल हमें बताता है कि हमें कॉन्स्टिपेशन है और हमारा स्टूल हमारी इंटेस्टाइन में बहुत दिनों से पड़ा हुआ था। टाइप टू का स्टूल कुछ ऐसा दिखता है। इस टाइप के स्टूल को देख के ऐसा लगता है कि हमने टाइप वन के स्टूल की बॉल्स को एक साथ जोड़ दिया हो, यानी शेप तो ऐसी बन गई है लेकिन ये स्मूथ नहीं है। अब इस टाइप का स्टूल भी इंडिकेट करता है कि हमें कॉन्स्टिपेशन है। टाइप थ्री का स्टूल एक फॉर्म ले चुका है, लेकिन ये भी अभी पूरा स्मूथ नहीं है, इसमें हल्के हल्के क्रैक्स दिखते हैं। टाइप थ्री स्टूल नॉर्मल माना जाता है क्योंकि इसे पास करने में कोई दिक्कत नहीं होती। मैक्सिमम एक या दो मिनट में हम इस तरीके का पूरा स्टूल पास कर सकते हैं। टाइप फोर का स्टूल एकदम स्मूथ होगा, सांप की तरह। डॉक्टर्स मानते हैं कि इस तरीके का स्टूल बेस्ट है, जो इंडिकेट कर रहा है कि हमारा digestive system एकदम ठीक तरीके से काम कर रहा है और हमारा पूरा खाना पच रहा है। टाइप फाइव, इसमें स्टूल छोटे छोटे टुकड़ों की तरह ही होते हैं, लेकिन टाइप वन की तरह ये टाइट नहीं होते। ये स्टूल आराम से पास हो जाता है और कई बार ऐसा लगता है कि एक सेंस ऑफ अर्जेंसी है, ज्यादा प्रेशर बना रहता है। इसे हम माइल्ड डायरिया की कैटेगरी में डालते हैं, लेकिन इसमें कोई ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड नहीं है। टाइप सिक्स, इसमें स्टूल फ्लफी पीसेस की तरह होता है। अगर इस तरीके का स्टूल दिन में तीन बार से ज्यादा आ रहा है तो ये डायरिया की निशानी है, और अगर एक ही बार आ रहा है तो ये बहुत लोगों के लिए नॉर्मल भी कहा जा सकता है। टाइप सेवन स्टूल ऑलमोस्ट पानी की तरह है, इसमें कोई सॉलिड पीसेस नहीं है। अगर इसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है तो इससे पानी की कमी भी हो सकती है और बॉडी के सॉल्ट्स लूज हो सकते हैं। इस केस में हमें डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए और ओआरएस पीते रहना चाहिए। इस टाइप के स्टूल में हमेशा अर्जेंसी रहती है। इस तरीके का स्टूल सिवियर डायरिया की कैटेगरी में आता है। अब इस स्टूल वूल को देखने से ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं मिलती। digestion को डिटेल में समझने के लिए हमें अपने बॉडी के हीरो गट माइक्रोबायोम को समझना होगा। गट माइक्रोबायोम इतना इंपॉर्टेंट है कि ये हमारे इमोशंस को कंट्रोल कर सकता है, वेट को कंट्रोल कर सकता है, इवन की ब्रेन के फंक्शंस को कंट्रोल कर सकता है। ये तीन अमेजिंग रिसर्च सुनिए इनकी इंपॉर्टेंस को समझने के लिए। Experiment वन, अप्रैल 2020 में Alfonsina D'Amato और unki team ने दो चूहे लिए, एक बूढ़ा और एक जवान। अब इस researcher ने इस बूढ़े चूहे के waste यानी potty से good bacteria nikala और उसे जवान चूहे के large intestine में डाल दिया। बाद में जब इस जवान चूहे के टेस्ट किए गए तो ये पता चला कि इस जवान चूहे की memory kamzor हो गई है बूढ़े चूहे की तरह, जो हमें directly prove करता है कि हमारा गट माइक्रोबायोम और ब्रेन का direct connection है। Experiment टू, एक study में researcher ने देखा कि makhiyo ke pait में एक special microbiome था जिसकी वजह से उनके सामने सारे रखे हुए khaano में से वो सिर्फ प्रोटीन ज्यादा खाती थी। जब उनके अंदर दूसरी species का microbiome डाला गया तो वो चीनी ज्यादा खाने लग गई। यानी हमारे पेट में microbiome हमारी फूड चॉइसेस को भी इंपैक्ट करता है। Experiment 3, 2019 की इस study में researcher Jonathan Scheiman और unki team ने नोटिस किया कि जो marathon runners हैं उनके digestive system में good bacteria पाया जाता है जिसका नाम है वीलोनेला। अब इन एथलीट के स्टूल सैंपल से इस बैक्टीरिया को इन researchers ने निकाला और उसे चूहे में इंजेक्ट कर दिया। उसके बाद माइस को ट्रेडमिल में दौड़ाया गया और देखा गया कि जो पहले सुस्त चूहे थे अब उनकी भागने की परफॉर्मेंस 13% से इंक्रीज हो गई। अगर गट की पावर को हम और जानना चाहते हैं और इनके बारे में और डिटेल रिसर्चेस सुनना चाहते हैं तो मैं आपको दो बुक्स रेकमेंड करूंगा। पहला है Gut, the inside story of body's most underrated organ by Giulia Enders और दूसरी बुक है Mind Gut Connection by Emeran Mayer. और इन दोनों बुक की डिटेल्ड बुक समरी हम हिंदी में सुन सकते हैं GiGL एप्लीकेशन पर, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में दे दिया है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। मैं जानता हूं कि आप सोच रहे होंगे कि वाओ, ये गट microbiome तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये microbiome हमारे शरीर में है कहां पर? ओके, तो इसके लिए पहले हमें digestive system को बहुत ही आसान भाषा में समझना पड़ेगा। देखो, हमारी digestion का काम तब स्टार्ट हो जाता है जब हम खाने को देखते हैं, जिसकी वजह से हमारे मुंह में सलाइवा यानी थूक आता है। हम हर दिन ऑलमोस्ट एक पूरी बड़ी डेढ़ लीटर वाली कोक बॉटल जितना सलाइवा प्रोड्यूस करते हैं। अब जैसे हम खाने को मुंह में डालेंगे और इसे चबाएंगे तो ये सलाइवा के साथ मिलकर एक गीला लंप बन जाए, जिसे हम कहते हैं बोलस। अब इस बोलस को जब हम अंदर लंगाते हैं तो ये पाइप से होता हुआ हमारी स्टमक में जाता है। इस पाइप को हम इसोफेगस कहते हैं। स्टमक में जब ये खाना ए के ए बोलस पहुंचता है तो स्टमक की वॉल से ही ये काफी क्रश हो जाता है और उसके बाद इसमें स्टमक हाइड्रोक्लोरिक एसिड और एंजाइम रिलीज करती है, जिससे ये फूड और डिसॉल्व हो जाता है। ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड इतनी तेज है कि ये मेटल को भी डिसॉल्व कर सकती है। तो अब सवाल ये आता है कि अगर ऐसा है तो फिर ये एसिड स्टमक को ही डिसॉल्व क्यों नहीं कर देती? देखते हैं आप कितने इंटेलिजेंट हैं। अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट में जरूर बताइएगा। एनीवेज, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से जो खाना ब्रेक होता है उसे काइम कहा जाता है। ये काइम आगे जाएगा स्मॉल intestine में, जहां पर खाने में कार्बोहाइड्रेट्स को ग्लूकोज में कन्वर्ट किया जाएगा और प्रोटीन को तोड़कर एमिनो एसिड्स बन जाएंगे। अब इस खाने में सिर्फ फाइबर, वाटर और डेड सेल्स पड़े हैं जो कि large intestine में पहुंचेंगे, जहां इनकी मुलाकात होगी हमारी बॉडी के हीरो, हमारे good bacteria से, जो इस खाने को आगे भी ब्रेक करेगा। और फाइनली अब वो पहुंचेंगे स्टूल में और फाइनली अब बचा हुआ स्टूल जो कि रेक्टम से बाहर निकल जाएगा। ओके, तो हम ये समझ चुके हैं कि गट microbiome हमारी large intestine में आगे जाते हैं। ये छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमारी बॉडी में ट्रिलियंस में है, यानी 100 अर्थ की पॉपुलेशन से भी ज्यादा ये हमारी बॉडी में है। अब साइंस को ये नहीं पता कि एग्जैक्टली कौन कौन से माइक्रोबायोम्स हमारी बॉडी में होने चाहिए, लेकिन ये पता है कि हर स्पीशीज के माइक्रोबायोम्स होने चाहिए और ज्यादा होने चाहिए, और ये हम कर सकते हैं दो तरीकों से। पहला है नेचुरल मेथड, जिसमें हमें हाई फाइबर और लो फैट डाइट खानी है, जैसे कि fruits, nut, teas, coffee, dark chocolate, दालें, राइस एक्सेट्रा। ये सारी चीजें हमारे गट माइक्रोबायोम के लिए फ्यूल का काम करेंगी। और बाकी फूड्स जैसे कि फुल फैट वाला मिल्क या कोल्ड ड्रिंक्स, इसमें बहुत शुगर है, ये सब हमारी माइक्रोबायोम के लिए अच्छी नहीं है। और इवन ये भी देखा गया है कि कम तला हुआ खाना हमारे गट माइक्रोबायोम के लिए बेटर है एज कंपेयर टू ज्यादा तला हुआ खाना। अब ये मेथड कितना इफेक्टिव है, इसके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग study है। एक रिसेंट study में साइंटिस्ट ने दो अलग-अलग जगहों से सैंपल्स लिए। पहले थे अफ्रीकन अमेरिकन और दूसरे थे South African. African American western diet लेते थे जिसमें फैट ज्यादा होता है और फाइबर कम, जैसे कि बर्गर, चिप्स एक्सेट्रा। और South African normal plant based diet खाते थे जिसमें फाइबर ज्यादा था, जैसे सब्जियां, फ्रूट्स एक्सेट्रा। अब जब इनके गट माइक्रोबायोम को स्टडी किया गया तो ये पता चला कि ये वेस्टर्न डाइट लेने वाले अफ्रीकन अमेरिकन में ज्यादा पॉसिबिलिटी है कोलन कैंसर की, और जो साउथ अफ्रीकन है उनमें कोलन कैंसर होने के चांसेस कम थे। लेकिन इस study का सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट ये है कि इन दोनों ग्रुप्स की जब सिर्फ दो हफ्ते के लिए डाइट ऑपोजिट की गई तो इनका कोलन कैंसर का रिस्क भी ऑपोजिट हो गया, यानी साउथ अफ्रीकन का रिस्क बढ़ गया और अफ्रीकन अमेरिकन का रिस्क कम हो गया। दूसरा मेथड हमारे गट माइक्रोबायोम को इंप्रूव करने का है कि हम अलग से प्रोबायोटिक्स या प्रीबायोटिक्स लें, जैसे कि याकुल्ट एक्सेट्रा, या अलग से सप्लीमेंट्स लें, जैसे कि ये हिमालयन का सप्लीमेंट है। अब एक्चुअल में माइक्रोबायोम हमारे इंप्रूव हो भी रहे हैं या नहीं, इसके लिए हम टेस्ट कर सकते हैं। ये टेस्ट थोड़े कॉस्टली होते हैं, जैसे कि माई डायग्नोस्टिक्स वाले ये किट nine four nine nine rupees का है और टाटा वन एम जी में बिग स्पीक्स की ये किट नाइन्टी सेवन हंड्रेड रुपीज की है। नॉर्मली ये किट घर में आती है और हमें अपना स्टूल सैंपल इसमें कलेक्ट करके इन्हें देना होता है और चार से हफ्ते में इसकी रिपोर्ट आ जाती है। ये रिपोर्ट्स बहुत ही डिटेल्ड होती हैं। हमारे गट में कौन-कौन से माइक्रोबायोम है, पंद्रह कौन-कौन सी बीमारियां हमें हो सकती हैं, इसमें सब है। इस stool test से हमें बीमारियां जैसे कि डिप्रेशन का पता चल जाता है, डायबिटीज और हार्ट अटैक का पता चल जाता है कि कितने चांसेस हैं, even weight loss, inflammatory bowel diseases, ulcerative colitis, इन सब की डिटेल्स भी पता चल जाती है। ये लोग ये भी बताते हैं कि हमें अपने गट में माइक्रोबायोम को इंप्रूव करने के लिए क्या-क्या डाइट लेनी चाहिए जो हर इंसान के लिए अलग होंगी। इवन प्रोबायोटिक्स रिकमेंडेशंस भी ये देते हैं, यानी कि कौन-कौन से हम बैक्टीरिया अलग से ले सकते हैं। वैसे हम लोगों में से जो लोग याकुल्ट पीते हैं वो भी एक प्रोबायोटिक है जिसके अंदर सात सौ करोड़ लैक्टिकेसी बेसिलस होते हैं, यानी जितनी ऑलमोस्ट अर्थ की पॉपुलेशन भी नहीं है उतना good bacteria. एनीवेज, हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं ताकि हमें सब क्लियर हो जाए। सबसे पहले हमने ब्रिस्टल स्टूल चार्ट देखा था जिसमें हमने ये देखा था कि किस तरीके से हम अपने स्टूल को देख के बता सकते हैं कि हम नॉर्मल स्टूल पास कर रहे हैं या नहीं। इसके बाद हमने तीन मेजर एक्सपेरिमेंट्स देखे गट माइक्रोबायोम से रिलेटेड कि ये बैक्टीरिया हमारे मेंटल स्टेट, हमारी memory, brain activities, even कि हम कौन सा खाना खाएँगे ये भी कंट्रोल कर सकता है। इसके बाद हमने देखा कि ज्यादा microbiome हमारे large intestine में होते हैं और ये इतने ज्यादा हैं कि अगर 100 अर्थ भी होते हैं तो ये उनकी पॉपुलेशन से भी ज्यादा है। इवन कि दस हजार से ज्यादा इनकी स्पीशीज हमारे पेट के अंदर होती है। इसके बाद हमने डिस्कस किया था कि लो फैट और हाई फाइबर वाले खाने हमें खाने चाहिए और फाइनली कि इन टेस्ट की मदद से हम अपने गट microbiome में से सब कुछ पता कर सकते हैं। साथ में हमने GiGL ऐप की बात करी थी जिसमें मैंने आपको गट के ऊपर दो बुक्स रिकमेंड करी थी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में है। दोस्तों ये एक और वीडियो है जो हमें बताती है कि फ्यूचर में बिना सेक्सुअल इंटरकोर्स के बच्चे पैदा किए जा सकते हैं। I hope आप इस वीडियो को भी इंजॉय करेंगे। जय हिंद।